हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेकर आया हूं जो कल की डेट में इंटरडे मार्केट में जोरदार परफॉर्मेंस आपको देने वाले हैं। ये दोनों स्टॉक दोस्तों प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के रूप में अपडेट किए जा रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से होने वाला है। तो सबसे पहले हम मार्केट का अपडेट देख लेते हैं। तो मार्केट हमें दोस्तों आधे परसेंट की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस रुपये पर ट्रेड करते, मतलब क्लोज होते देखने को मिला है। उसके साथ ही दोस्तों बीस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे और तीस स्टॉक हमें नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें सर आप टॉप गेनर की लिस्ट और टॉप लूजर की लिस्ट भी देखकर चल सकते हो। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है जो कल हमें इंट्राडे मार्केट में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है हम उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है डिविस लैब। अब देखिए इस स्टॉक को हमने दो कारण से सिलेक्ट किया है। एक तो ये फार्मा का है, क्योंकि फार्मा में आज बहुत अच्छी तेजी थी तो वो एक दो दिन रह सकती है, ठीक है। डिविस लैब जो कि काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है तो एक अच्छा खासा रिकवरी मोड में आया है, तो दोनों स्टॉक हमने इसलिए छाटे हैं, ठीक है। ये डिविस लैब तो अभी चार्ट को देख के पता चलेगा कि आगे क्या होता है। अभी ढाई परसेंट की तेजी के साथ स्टॉक उनतीस सौ दो रुपये पर क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था अट्ठाईस सौ उनतीस रुपये अस्सी पैसे, ओपन होता है अट्ठाईस सौ चौंतीस रुपये पचास पैसे, हाई लगाता है उनतीस सौ उन्नीस रुपये और लो लगाता है अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास। यहीं पर अगर मैं वॉल्यूम की बात करता हूं तो सात लाख चालीस हज़ार क्वांटिटी का वॉल्यूम भी देखने को मिलता है। मतलब बहुत ही शानदार दोस्तों परफॉर्मेंस हमें डिविस लैब का देखने को मिल रहा है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों डिविस लैब का चार्ट ओपन किया है और पंद्रह मिनट का मैंने कैंडल यहाँ पर लगा के रखा है। तो डिविस लैब को आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, अट्ठाईस सौ पच्चीस पर इसने रुकने की कोशिश करी लेकिन नहीं रुका और नीचे ला दिया गया, तो सत्ताईस सौ पचास रुपये पर रुका। कुछ दिन समय बता के दोस्तों इस लेवल को जैसे ही ब्रेकआउट दिया एक अच्छी तेजी आई, ठीक है, कल करीबन अट्ठाईस सौ पचहत्तर तक फिर आया, फिर यहीं पर सपोर्ट लिया, ठीक है। ध्यान से देखिए यहाँ पर रुकने की कोशिश लेकिन नहीं रुका, यहाँ पर जैसे ही ब्रेकआउट दिया एक अच्छी तेजी आई, फिर नीचे आया, फिर अट्ठाईस सौ पच्चीस रुपये के लेवल को सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद फिर से ये कंटिन्यूसली ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और आज इतना इंटरेस्टिंग था कि स्टॉक ने दोस्तों उनतीस सौ रुपये का लेवल भी क्रॉस कर दिया है। तो अब एक्सपेक्टेशन ये लगाई जा रही है कि मोमेंटम जिस हिसाब से हमें देखने को मिल रहा है वो और भी शानदार देखने को मिल सकता है। तो आराम से स्टॉक उनतीस सौ पच्चीस या उनतीस सौ पचास का लेवल भी हमें ब्रेकआउट देकर दिखा सकता है, ठीक है, क्योंकि मोमेंटम आप देखेंगे ना तो उसी हिसाब से हमें चलते देखने को मिल रहा है। अब इसका डेली कैंडल लगाते हैं, तो देखिए डेली कैंडल लगाया है। अब डेली कैंडल पे अभी हमें क्या दिख रहा है कि स्टॉक ने कैसे सत्ताईस सौ पचास रुपये के लेवल को सपोर्ट लिया है। यहाँ पर सपोर्ट लेके आराम से तीन हज़ार रुपये के लेवल पे जाने की वो कोशिश कर रहा है, क्योंकि बत्तीस सौ पचास रुपये का लेवल बहुत दिनों तक होल्ड किया, जैसे ही रिजल्ट खराब आया वैसे स्टॉक ने ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन देने के साथ ही यहाँ पर सपोर्ट लिया, बहुत दिनों तक यहाँ पर समय बिताया, अब एक अच्छी कंडीशन में वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो हमारे लिए ये काफ़ी बढ़िया बात देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो हम इसको बाय करके चलेंगे, क्या है लेवल वो आपको अपडेट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। अब कल की डेट में अगर ये स्टॉक हमें मिलता है, ठीक है, देखिए उनतीस सौ का लेवल तो क्रॉस कर दिया है, तो हम एक काम करते हैं दोस्तों, अगर ये लेवल हमें मान लीजिए उनतीस सौ बारह रुपये पर मिलता है तो यहाँ से बढ़िया तरीके से बाय करेंगे, बढ़िया तरीके से उनतीस सौ बत्तीस का टारगेट लेंगे जो होगी बीस पॉइंट का। ये बीस पॉइंट का टारगेट हमारे लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा, तो ये है दोस्तों हमारा Profit Guru F and O call का Telegram channel, जहाँ पर दोस्तों डेली बेसिस पर से बेहतरीन ऑप्शन के कॉल देते हैं, कभी निफ्टी कभी बैंक निफ्टी, ठीक है। तो आज हमने अल्ट्राटेक का कॉल दिया नौ बज के बीस मिनट पे, जो एग्जीक्यूट ही नहीं हो पा रहा था, ठीक है। देन उसके बाद हमने नौ बज के अड़तीस मिनट पे बताया कि बैंक निफ्टी का जो मोमेंटम है वो बहुत ख़राब होते हमें देखने को मिल रहा है। Bank Nifty one minute chart pattern अभी ट्रेप जो मतलब ट्रेपर है, ठीक है, ट्रेप मत होना, क्योंकि दोस्तों ऐसा लग रहा है कि बैंक निफ्टी का जो पैटर्न है वो इसी प्रकार से चलेगा। और हमने बताया था कि इकतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर दोस्तों एक मतलब इकतालीस पाँच सौ जो है, ठीक है, वो अप साइड का मूवमेंट है और इकतालीस हज़ार का लेवल जो है वो डाउन साइड का मूवमेंट है। देन उसके बाद नौ बज के तिरतालीस मिनट पर देखिए रिकवरी एक सौ बीस पॉइंट की हो गई थी, जो सेलर थे वो ट्रेप हो गए, जो चीज़ हमने बताई वही का वही मोमेंटम रहा। फिर दोस्तों समझ में आया कि चलो ठीक है, बैंक निफ्टी पे तो मोमेंटम नहीं मिल रहा, तो दस बज के छियालीस मिनट पे परसिस्टेंट सिस्टम का हमने कॉल दिया पाँच हज़ार का, पाँच पॉइंट का टारगेट दिया, धमाकेदार तरीके से हमारा जो टारगेट है वो डन हुआ। देन उसके बाद दोस्तों ग्यारह बज के सत्रह मिनट पे हमारा अल्ट्राटेक का भी टारगेट डन हो गया। मतलब दोनों जगह दोस्तों एक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ, बैंक निफ्टी का भी अच्छा अपडेट हमने दे दिया। हमारी टीम बैठती ही इसलिए है कि दोस्तों एकदम अच्छी चीज़ आप लोगों को मिल सके, अच्छा नॉलेज आप लोगों को मिल सके, ठीक है। जैसा बताया बैंक निफ्टी में वैसा हुआ, एक लेवल नहीं चला तो चलो ठीक है दूसरा दे दिया, दूसरे में टारगेट डन हुआ और फिर जो पहला लेवल दिया था उसमें भी टारगेट डन हो गया। और क्या चाहिए, भर भर के प्रॉफिट बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करने से आप लोगों को बता लिया। तो हमारी रिसर्च टीम है ही इतनी मजबूत जो आप लोगों को काफ़ी नॉलेज प्रोवाइड करेगी, छोटे लेवल पे काम करना सिखाएगी, ठीक है, और छोटे पैसे में पैसा बनाना सिखाएगी। तो Telegram channel को ज्वाइन करिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बिल्कुल भी देरी मत करिए। अब दोस्तों डिविस लैब के एसएल की अगर मैं बात करता हूँ तो एसएल लेके चलेंगे उनतीस सौ दो रुपये का, ठीक है, यह हम एसएल लेके चलेंगे। इस हिसाब से दोस्तों हम बढ़िया डिविस लैब में ट्रेडिंग करने वाले हैं। अब चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सेकंड स्टॉक है उसका नाम है पिरामल इंटरप्राइजेशन। पिरामल इंटरप्राइजेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग तीन परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक आठ सौ इकतालीस रुपये सत्तर पैसे पर क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था आठ सौ अड़सठ रुपये पैंतालीस पैसे, ओपन होता है आठ सौ पचहत्तर, सेम प्राइस का हाई लगाता है और लो लगाता है आठ सौ अड़तीस रुपये, ठीक है। उसके साथ ही ग्यारह लाख क्वांटिटी का हमें वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है जो कि बहुत ही शानदार है। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है दोस्तों कल के लिए वो देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिरामल इंटरप्राइजेशन का हमने चार्ट ओपन कर लिया है, 15 मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। अब देखिए पिरामल इंटरप्राइजेशन का जो सपोर्ट लेवल है वो 825 का है, ठीक है। अब रिजेक्शन देखिए, ये है लगभग 900 का, और 900 का एक दो दिन पहले भी दोस्तों यहाँ पर टेस्टिंग किया है। यहाँ से गिरावट आई थी, गिरावट के बाद काफ़ी लंबे समय तक स्टॉक ने आठ सौ पचहत्तर रुपये के लेवल को होल्ड किया, फिर ऊपर गया। अब ऊपर जाने के साथ ही दोस्तों इस लेवल को रिजेक्शन बनाया, इस लेवल को रिजेक्शन बनाया, ठीक है। और वहीं से फिर से ब्रेकडाउन दिया, तो यहाँ पर रुकने की कोशिश करी। समय आप देख सकते हैं कितना बिताया, जैसे यहाँ पर क-, 3-4 दिन बिताए ना, जैसे यहाँ पर भी बिताए, लेकिन फिर भी गिरावट आई और स्टॉक ने 850 का लेवल भी तोड़ा, ठीक है। 850 के लेवल तोड़ने के बाद अब एक्सपेक्टेशन ये है कि 825 का भी तोड़ेगा। अगर 825 का तोड़ा, ठीक है, तो डेफिनेटली दोस्तों एक बड़ी गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिल सकती है। तो इसी हिसाब से हम स्टॉक को शॉर्ट करके चलेंगे। तो क्या है लेवल वो आपको अपडेट कर देते हैं। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा, ठीक है। अगर कल की डेट में ये स्टॉक हमें दोस्तों मिलता है 835 पर, तो यहाँ से हम शॉर्ट करेंगे, बढ़िया से 825 का हम टारगेट लेंगे। ईजिली 10 बजे में टारगेट, 10 पॉइंट में हमारा टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है। और 840 का एसएल लेंगे जो होगा 5 पॉइंट का, बढ़िया रहेगा दोस्तों हमारा ये लेवल, ठीक है। तो पिरामल इंटरप्राइजेशन और डिविस लैब ये दोनों बेहतरीन स्टॉक है जो कल हमें जोरदार परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ठीक है। दोनों में हमारा हमने एनालिसिस बता दिया, टारगेट बता दिया, आप भी अपना एनालिसिस ढूंढिए, अपना टारगेट ढूंढिए, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा, कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि 25 पैसे से, 50 पैसे से, 10 रुपये से, ठीक है, भी 10 पॉइंट से या 5 पॉइंट से या 2 पॉइंट से टारगेट मिस हो जाता है। टारगेट मिस होने के साथ ही दोस्तों स्टॉक रिवर्सल देके या तो कॉस्ट पर आ जाता है या कॉस्ट के नीचे जाके एसएल ट्रिगर कर देता है, तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो इससे अच्छा ये है दोस्तों कि अगर आपको टारगेट से पहले 5 पॉइंट का, 7 पॉइंट का, 10 पॉइंट का, 15 पॉइंट का जो भी प्रॉफिट मिल रहा है आप उसको बुक कर लो। अगर आप उसको बुक कर लोगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। और इसी हिसाब से आप ट्रेडिंग करना, ठीक है। और ट्रेडिंग करने के साथ ही दोस्तों आप लोगों को काफ़ी मज़ा आएगा, ठीक है, यहाँ पर पैसा कमाने में भी। और चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक भी करना। तो थैंक यू दोस्तों।